नमस्कार फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों ने उसमें थंबनेल में देखा होगा कि जो आपके टेंथ क्लास का जो आपके बोर्ड का एग्ज़ाम है, जो आपके दो एग्ज़ाम बचे हुए थे, तो वो आपके उनकी जो डेट है वो आपके रिलीज़ हो चुकी है और उनकी डेट आपके थर्टी जून को कल आपके नाइट में रिलीज़ हुई थी। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि आपके यहाँ लिखा हुआ है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर प्रवेशिका परीक्षा वर्ष 2020। इसमें जो आपके दो एग्ज़ाम बचे हुए थे, इसमें आपको ये ऊपर ही ऊपर दिख रहा है, क्या आपको शनिवार आपको दिख रहा है ट्वेंटी सेवन जून को, तो इसमें आपको आपको वो एग्ज़ाम हो रहा है संस्कृत का द्वितीय प्रश्न पत्र जो आपके नहीं है वो कई कई जगह होता है वो वाला, ठीक है। और जैसा कि आपने यहाँ देखा कि जो 28 जून है, 28 जून को जो आपके एग्ज़ाम होने वाला है वो सॉरी 28 जून को आपके संडे है, संडे का आपके अवकाश है, हॉलीडे है। एंड आपके जो मंडे है 29 जून को आपके जो है वो एसएसटी का आपके एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। और मंगलवार को आपके ट्यूसडे को 30 जून को आपके मैथ्स का एग्ज़ाम होने वाला है। और इसमें आपके कुछ नीचे आपके जो पॉइंट्स भी आपको दे रखे हैं वो भी आपको अच्छे से देख रहे हैं, उनको आपको अच्छे से पढ़ के जाना है भाई कि आपको क्या लेके जाना है क्या नहीं लेके जाना है, ठीक है। चलो, और <clears throat> ऐसे ही आपके जो ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम है वो भी आपके, उसका भी आपके जो नया आपके टाइम टेबल रिलीज़ हुआ है वो भी आपके सामने है, ये देखो उसका भी आपके नोटिफिकेशन, उसकी जो प्रेस रिलीज़ है वो आपके सामने स्लाइड में चल रही है। इसमें अभी आपके माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर, ठीक है। इसमें आपके जैसे 18 जून को, इसमें आपके ट्वेल्थ का जो एग्ज़ाम है वो आपके 18 जून से स्टार्ट होने वाला है। कब से स्टार्ट हो रहा है? गुरुवार से। फर्स्ट पेपर आपके है मैथ्स का, जिसका कोड आपकी 15 है। और शुक्रवार को 19 जून को आपके जो सूचना प्रौद्योगिकी या कंप्यूटर का आपके एग्ज़ाम होने वाला है। शनिवार 20 जून को आपके किसका एग्ज़ाम होने वाला है? ऋग्वेद वगैरह, ये कोई और होते होंगे ज्योतिष शास्त्र वगैरह, इनका आपके एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। चलिए, और फिर आपके जैसे संडे है 21 जून को आपके संडे हैं। और फिर आपके मंडे 22 जून को आपके भूगोल का, आपके ज्योग्राफी का एग्ज़ाम होगा, ज्योग्राफी को एग्ज़ाम होगा। और मंगलवार को आपके 23 जून को आपके गृह विज्ञान होम साइंस का है। 24 जून को आपके किसका ड्राइंग का है, चित्रकला का। और गुरुवार 25 जून को आपकी किसका हिंदी साहित्य का है, टंकण लिपि वगैरह, ये जो होते हैं क्या सब्जेक्ट होते हैं। और शुक्रवार को 26 जून को आपकी किसका संस्कृत का एग्ज़ाम होने वाला है। 27 जून को आपके फिर से अंग्रेजी साहित्य टंकण लिपि। और 28 जून को जैसे टेंथ में आपके हॉलीडे है, छुट्टी है, अवकाश है रविवार का, वैसे आपके इसमें भी है। सोमवार को 29 जून को आपकी किसका सामाजिक विज्ञान का एग्ज़ाम होगा ट्वेल्थ क्लास में। और मंगलवार को 30 जून को आपके मनोविज्ञान का आपके एग्ज़ाम होने वाला है। और इसमें भी आपके कुछ आपके नीचे गाइडलाइंस दे रखी है कि आपको क्या लेके जाना है और क्या आपको कैसे एग्ज़ाम के लिए जाना है, ठीक है। और एग्ज़ाम के लिए आपको एक घंटा पहले जाना होगा भाई, ठीक है।
और नीचे जैसे जैसे आपके टेंथ नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है कि प्रश्न पत्र पर निर्धारित स्थान पर, निर्धारित निर्धारित स्थान पर आपको परीक्षार्थी को अपना रोल नंबर वगैरह लिखना है, वो चीज़ें सभी को आपको पता है। चलिए, और ये जैसे आपके टेंथ क्लास का जो आपके एग्ज़ाम है वो भी आपके, मैंने जैसे आपको पहले बताया ट्वेंटी नाइन जून को आपके एसएसटी का होने वाला है और थर्टी जून को आपके मैथ्स का होने वाला है। तो अभी आपके पास में एक महीना है भाई, एक महीने पहले आपके यहाँ ये नोटिफिकेशन आपको मिल चुका है। तो एक महीने में आप मैथ्स वगैरह की अच्छे से आप तैयारी वापस अपनी जो तैयारी, अगर आपकी तैयारी सभी जानते हैं कि छुट्टियों में कौन पढ़ा है तो उसमें आपकी तैयारी नहीं है अभी, तो आपके पास अभी एक महीना है और एक महीने में आप अच्छे से वापस अपनी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास में गोल्डन चांस है, तो आप अपनी तैयारी में लग जाएं, इस भूल में ना बैठे रहें कि भाई के ना एग्ज़ाम आपका नहीं होगा, ठीक है। चलो, ओके, थैंक यू.